नमस्कार दोस्तों, आज के मुख्य समाचार में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आपको बता दें कि Lockdown को 17 मई तक बढ़ा दिया गया है। Lockdown बढ़ाने के बाद गृह मंत्रालय ने एक नई गाइडलाइन जारी की है। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि कौन कौन सी सुविधाएं शुरू की गई है। Lockdown का तीसरा चरण 4 मई से शुरू होकर 17 मई तक चलेगा। हालांकि इसमें पहले की तुलना में ज्यादा छूट रहेगी। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले आपसे छोटा सा निवेदन है कि लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाले घंटे के बटन को जरूर दबा लें ताकि आने वाले वीडियो की आपको सबसे पहले सूचना मिल सके। केंद्र सरकार ने कहा है कि बस, ट्रेन, मेट्रो, विमान आदि बंद रहेंगे। इतना ही नहीं, सभी स्कूल, कॉलेज समेत सभी तरह के शिक्षण संस्थान भी बंद रहेंगे। कोरोना संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए पूरे देश में होटल, सिनेमा हॉल, कॉम्प्लेक्स आदि बंद रहेंगे। सामाजिक, राजनीतिक या सांस्कृतिक कार्यक्रम और धार्मिक स्थल भी बंद रखने का फैसला किया गया है। इससे पहले शुक्रवार को ही स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोरोना वायरस से प्रभावित इलाकों की सूची तैयार की थी। इसके मुताबिक देश भर के 130 जिले रेड जोन में, दो सौ चौरासी ऑरेंज जोन में हैं, जबकि तीन सौ उन्नीस जिले ग्रीन जोन में शामिल किए गए हैं। Lockdown के तीसरे चरण में रेड जोन में किसी तरह की कोई गतिविधि की छूट नहीं दी गई है। हालांकि ऑरेंज और ग्रीन जोन में छूट रहेगी। गृह मंत्रालय द्वारा मंजूर विशेष कार्यों के लिए रेल और सड़क यातायात के साथ विमानों को भी इजाजत होगी। गृह मंत्रालय के दिशा निर्देश के अनुसार ग्रीन जोन में वो जिले आएंगे जहां बीते 21 दिनों में कोई कोरोना संक्रमित व्यक्ति नहीं मिला है। केंद्र सरकार ने कहा कि सभी ट्रेनों पर रोक जारी रहेगी, लेकिन गृह मंत्रालय द्वारा स्वीकृत सुरक्षा उद्देश्यों के लिए ट्रेन चलाने की इजाजत होगी। हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें कि गृह मंत्रालय द्वारा जारी किए गए निर्देशों के मुताबिक Lockdown 3 के दौरान सभी गैर जरूरी गतिविधियों के लिए आवागमन पर शाम के 7 बजे से लेकर सुबह 7 बजे तक पूरी तरह से प्रतिबंध लगेगा, जिसका पालन सख्ती से किया जाएगा। गैर जरूरी गतिविधियों के लिए व्यक्तियों का सुबह 7 बजे से शाम 7 बजे के बीच ही आने जाने की छूट होगी। हालांकि ग्रीन जोन में आने वाले क्षेत्रों में गृह मंत्रालय द्वारा कुछ छूट दी गई है। गृह मंत्रालय ने कहा कि ऑरेंज जोन में एक ड्राइवर है और एक यात्री की अनुमति दी जाएगी। हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें कि देश में कोरोना के मामले बढ़कर पैंतीस हजार तीन सौ पैंसठ हो गई हैं और अब तक नौ हजार चौसठ लोग ठीक हो चुके हैं। एक हजार एक सौ बावन लोगों की मौत हो चुकी है। पिछले 24 घंटे में 1755 नए मामले आ चुके हैं और पिछले 24 घंटों में 77 लोगों की मौत हो गई है।